इस वीडियो में हम ये क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, sin A, sec A और tan A को cot A की फॉर्म में लिखना है। सो, बेसिकली जो sin A है उसको हमने cot A की फॉर्म में लिखना है, फिर sec A को cot A की फॉर्म में लिखना है, tan A को cot A की फॉर्म में लिखना है। तो वन बाय वन इनको करते हैं। तो शुरुआत करते हैं, sin A को हम लिखेंगे cot A की फॉर्म में। तो देखो सबसे पहले आपके पास जो फॉर्मूले हैं वो सामने होने चाहिए, अगर याद है तो बेस्ट है, याद नहीं है तो इस तरह से आप लिख दीजिए। तो यहां पे देख सकते हैं आप कि साइन से कॉट तक पहुंचने का जो सबसे आसान रास्ता है वो है, यहां देखो, देखो साइन से हम कॉसेक निकाल सकते हैं और कॉसेक से हम कॉट इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं। तो देखो क्या होगा, sin A बराबर एक बटे कॉसेक ए, और उसके बाद जो कॉसेक ए है उसको हम लिख सकते हैं। देखो कॉसेक स्क्वायर ए होता है one plus cot square A, तो अगर हम कॉसेक लिखेंगे तो हमें स्क्वायर रूट लगाना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा one plus cot square A, और ये आ गया जो sin A है वो cot A के रूप में आ गया है। आप चाहो तो यहां पे फॉर्मूला लिख सकते हो, चूंकि कॉसेक स्क्वायर ए बराबर one plus cot square A, तो उससे क्या होगा कि कॉसेक निकालना होगा तो यहां पे रूट लग जाएगा और ये हमारा आंसर आ गया है। सिंपल था। अब इसका करते हैं सेकंड पार्ट। इसमें हमें sec A को cot A में लेके आना है। तो देखो sec से cot तक कैसे पहुंचेंगे। आ, sec से cot तक पहुंचने का ये ठीक नहीं है। देखो यहां से हम sec से tan में पहुंच सकते हैं और उसके बाद tan से cot में बड़े आसानी से पहुंच सकते हैं। समझ गए ना आप? तो जो प्लान है वो ये है। तो यहां पर सबसे पहले हम लिखेंगे, देखो sec स्क्वायर ए होता है one plus tan square A, तो sec A हो जाएगा under root one plus tan square A, यहां तक सिंपल है। और उसके बाद जो tan A है उसको हम लिखेंगे one upon cot square A. क्यों? क्योंकि tan A बराबर होता है वन अपॉन cot A, तो tan A की जगह पे ये लिख दिया हमने। अब ये आप चाहे तो यहां पे छोड़ सकते हो या फिर थोड़ा सा और आगे करके देखो कैसे, इसका यहां मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा cot square A plus one upon cot square A और यहां पर ये under root cot square A plus one और ये जो है रूट से बाहर आ जाएगा तो ये हो जाएगा cot A. तो ये है sec A cot A की फॉर्म, बहुत सिंपल। इससे पहले ये निकालो क्योंकि हमारे पास ये फॉर्मूला है और टेन कॉट में आसानी से कन्वर्ट हो जाते हैं। ओके, इसके बाद जो तीसरा पार्ट है वो है tan A को cot A की फॉर्म में लिखना है। ये तो बहुत ही सिंपल है, tan A बराबर one upon cot A. Understand, I hope आपको समझ आया होगा कि किस तरह से ये क्वेश्चन किया जाता है। Thanks for watching.